बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व्यूअर्स, मैं हूं रज़ा बुखारी और आप देख रहे हैं Bukhari speaks YouTube channel. Viewers, आज की मेरी वीडियो आप सब लोगों के कमेंट्स पर, इसरार पर, बहुत से बच्चे आप कहते थे कि sir cadet college Petaro, cadet college Petaro jamshoro sindh, उसके बारे में एक वीडियो बनाएं, तो आज की ये मेरी वीडियो उसी के सिलसिले में है। तो इससे पहले कि मैं मौजू की तरफ आऊँ, प्लीज़ ज़रा इसको गौर से सुन लें। इसका एक जो है वो तारुफ मैं आपको छोटा सा करवाता हूँ कि petaro cadet college petaro है क्या, कहाँ शुरू हुआ, कब, कैसे, क्यों, ये सारी की सारी चीज़ें मैं आपको बताता हूँ जी। Cadet college petaro बेसिकली 1957 में मीरपुर ख़ास सिंध में शुरू हुआ जी। उसके बाद 1959 में ये petaro में मुंतकिल हुआ जामशोरो। ये जी jamshoro sindh हैदराबाद में है, हैदराबाद से 32 किलोमीटर के फासले पर है petaro cadet college. ये बेसिकली 700 एकड़ से ज़्यादा रकबे पर मुश्तमिल ये cadet college है। ये बेसिकली नेवी वालों का cadet college था, जिसको शुरू में नेवी के बच्चों, नेवी अफसरान के बच्चों या नेवी के जो मुतलका कंसर्निंग लोग थे उनके लिए इसको शुरू किया गया था, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता with the passage of time ये आम जनरल पब्लिक के लिए भी होता गया। तो व्यूअर्स 1999 तक यानी 1999 तक इसमें सिर्फ एट्थ क्लास में दाखिला होता था। जो सेवन्थ क्लास के बच्चे होते थे उन सा उनका टेस्ट लेके एट्थ क्लास में इसको admission दिया जाता था बच्चों को। उसके बाद फिर ये आहिस्ता आहिस्ता बढ़ता गया और आज सेवन्थ, एट्थ और ओ लेवल में इसका admission बच्चों को दिया जाता है। ये इस तरह से क्लासेस लगती हैं। और ये आ, मैं आपको बताता चलूँ कि ये हसन अब्दाल के बाद पाकिस्तान का दूसरा बड़ा cadet college है, जहाँ पे बच्चों को मिलिट्री के मुतलका कंसर्निंग तालीम दी जाती है। इसमें तीनों फोर्सेस में बच्चे जाते हैं, पाकिस्तान एयरफोर्स में, पाकिस्तान मिलिट्री में और पाकिस्तान नेवी में। तो इस तरह से इस cadet college की बुनियाद रखी गई और बच्चों को ग्रूम किया गया कि वो नेवी में आके या मिलिट्री में आके या एयरफोर्स में आके मुल्क के लिए कैसे सर्व कर सकते हैं। तो बेसिकली बच्चों को Cadet बनाने के हवाले से इस college ने बड़ा अहम किरदार अदा किया। तो बच्चों इसकी हर साल दो दफ़ा, साल में दो दफ़ा इसकी जो है वो रजिस्ट्रेशन होती है, फरवरी मार्च और अक्टूबर नवंबर में साल में दो दफ़ा इसकी रजिस्ट्रेशन होती है, इसकी क्लासेस लगती हैं। इसके साथ साथ बच्चों का टेस्ट लिया जाता है, उनका रिटन टेस्ट लिया जाता है, कैसे कैसे किन किन सब्जेक्ट्स में क्या क्या होता है वो सारी चीज़ मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगा। वीडियो को एंड तक देखिएगा पूरा गौर से और एक एक जुमले पर गौर कीजिएगा। Cadet college petaro में बच्चों को admission दिलवा के आप उनको मिलिट्री में बहुत अच्छे ऑफिसर्स बना सकते हो और वो मुल्क के लिए सर्व कर सकते हैं और एक डिसिप्लिन फोर्स का हिस्सा बन जाते हैं। तो व्यूअर्स, इसकी क्लासेस अमूमन अप्रैल और मई में शुरू हो जाती हैं और इस तरह से बच्चे अपनी स्टडीज़ और तालीम और पढ़ाई शुरू कर देते हैं। बच्चे किस किस फील्ड में क्या क्या चीज़ें लेते हैं, किन किन चीज़ों का admission होता है, वो सारी की सारी चीज़ मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा, एज सारा कुछ। तो व्यूअर्स, सबसे पहला पॉइंट ये है कि इसकी जो फ़ी है वो पैंतीस सौ से लेकर चार हज़ार के दरमियान होती है और जिसमें साबका मिलिट्री के ऑफिसर्स हैं या नेवी के या एयरफोर्स के या उसमें मिलिट्री के, यानी तीनों फोर्सेस के जो लोग हैं, उनके जो रिटायर्ड ऑफिसर्स हैं, उनके लिए कुछ ना कुछ कोटा, कुछ रियायत होती है because उनकी गुजारा जो है वो पेंशन पे हो रहा होता है। लेकिन उन्होंने भी सारे टेस्ट देने होते हैं और उसी तरह से सारा क्राइटेरिया अपनाना होता है जिस तरह से जनरल पब्लिक अपनाती है। दूसरी बात इसमें यह है व्यूवर्स के इसमें सेवन्थ क्लास में, एट्थ क्लास में और ओ लेवल में admission बच्चों को दिया जाता है। तो इसमें सेवन्थ में जो बच्चों को admission दिया जाता है वो 11 से लेकर 13 साल तक की उम्र के बच्चों को दिया जाता है। उसमें एट्थ में जो है वो 12 साल से लेकर 14 साल के बच्चों को admission दिया जाता है और इसी तरह से ओ लेवल जो है उसमें भी 12 साल से लेकर 14 साल के बच्चों को ओ लेवल में admission दिया जाता है। तो व्यूअर्स, चौथा पॉइंट ये है कि इसमें जो एज की रिलैक्सेशन है वो अपर एज भी और लोअर एज भी तीन तीन महीने यानी 90 डेज़ का फ़र्क दिया जाता है, रिलैक्सेशन दी जाती है। अगर न, न, तीन महीने ऊपर हो जाए, तीन महीने नीचे हो शुरू में स्टार्ट में या एंड पे, यानी अपर एज और लोअर एज में तीन माह का फ़र्क दिया जाता है, रिलैक्सेशन दी जाती है। एक बात ये तय होगी, आप लोग पूछते हो कि सर इसमें एज अगर ज़्यादा हो जाए तो क्या होगा, तो तीन महीने तक की यानी नाइन्टी डेज़ तक की उसमें रिलैक्सेशन है जी। अगली बात बच्चों ये है कि इसमें कैम्ब्रिज सिस्टम है जी, कैम्ब्रिज स्टडी का सिस्टम है, कैम्ब्रिज स्टाइल है इसमें और कैम्ब्रिज की बुक्स इसमें पढ़ाई जाती हैं cadet college petaro में। अगला पॉइंट ये है कि इसमें दाखिला जो है वो टोटली मेरिट पे दिया जाता है और पूरे मुल्क में जो कोटा सिस्टम है, डोमिसाइल का जो सिलसिला है उसके मुताबिक। इसमें मैं अपने डिस्क्रिप्शन में लिंक्स भी दे दूंगा, उनके टेलीफोन नंबर्स दे दूंगा, हर चीज़ वो डिस्क्रिप्शन में आप जाके आप देख सकते हो, ऑनलाइन पता कर सकते हो और हर चीज़ के बारे में इन्फॉर्म हो तो मुझसे भी कुछ सवालों में आप पूछ सकते हो, कमेंट्स में पूछ सकते हो कि सर इसका क्या जवाब है, तो मैं अभी भी इंशाअल्लाह ताला कोशिश करता हूँ कि सारे कमेंट्स की जवाब देने की। तो व्यूअर्स, आप लोगों को मैं बता चुका हूँ, बार बार ऐड भी लगा चुका हूँ, खुद मैं बता वीडियो भी बना के बता चुका हूँ कि मेरी अकेडमी है लाहौर में, जहाँ मैं बच्चों को प्रैक्टिस करवाता हूँ, बच्चों को ट्रेनिंग करवाता हूँ। कि उसमें आप I S S B में, मिलिट्री में कैसे कामयाब हो सकते हो, पुलिस में कैसे जा सकते हो, एफ आई ए में कैसे जा सकते हो, तो ये सारी की सारी सर्विस ओरिएंटेड कोर्सेज मैं मुनक़िद करता हूँ। ये ऑनलाइन भी होते हैं और फिजिकली भी बच्चे लाहौर के जो रहायशी हैं वो मेरे पास आते हैं और बाकी दीगर शहरों के जो ऑनलाइन बच्चे तैयारी कर रहे होते हैं वो ऑनलाइन भी मुझसे स्टडीज़ करते हैं। तो thank you very much, मैं आपका टाइम नहीं ज़ाया करता, डायरेक्ट आते हैं मौजू की तरफ। तो देखिए, इसमें अगर आप उसमें सेवन्थ क्लास में admission ले रहे हैं तो छठी क्लास का जो सिलेबस है उसका आपका टेस्ट होगा जी। एक बात हो गई। अगर आप एट्थ क्लास में ले रहे हैं admission तो सेवन्थ क्लास का आपका admission होगा। उसमें ज़रूरी यह है कि आप सेवन्थ क्लास में या पढ़ रहे हो या सेवन्थ क्लास पास कर चुके हो। इसी तरह से जो बच्चे ओ लेवल में admission लेना चाहते हो तो आपका पुत्र एट्थ क्लास का सिलेबस का जो है उसका आपका टेस्ट होगा। ज़रूरी नहीं कि आप एट्थ क्लास क्लियर कर चुके हो, आप एट्थ क्लास में पढ़ रहे हो तब भी आपका admission हो जाता है, और अगर आप एट्थ क्लास कंप्लीट कर चुके हो तब भी आपका admission उसमें हो जाता है, यानी दोनों तरह से। इसी तरह से यानी जिस क्लास में आपने admission लेना है उससे पिछली जो क्लास है उसका आपका सिलेबस का admission होगा। आप बार बार मुझसे पूछते हो कि सर किस किस्म का सिलेबस होता है, तो उसके अलावा क्या होता है वो मैं आपको बताता हूँ, गौर से सुन लें। तो इसमें बच्चों इन सब्जेक्ट्स का टेस्ट होता है जिसमें मैथ है, इंग्लिश है, जनरल साइंस है, इस्लामिक स्टडीज़ है और आईक्यू का टेस्ट होगा जी। आईक्यू का इंटेलिजेंस क्विकनेस जिसको आप कहते हो, आईक्यू लेवल।
उसका टेस्ट होगा। तो ये चार आपके बेसिक सब्जेक्ट हो गए, math, English, general science, Islamic studies, Pak studies आपके जो सब्जेक्ट हैं जिस जो आप पढ़ रहे होते हो। उसके अलावा आपका आईक्यू के कुछ सवाल होते हैं, करंट अफेयर्स कह लो, जनरल नॉलेज कह लो, आईक्यू कह लो, छोटे छोटे सवाल होते हैं बच्चों के ही लेवल के, यानी बहुत बड़े नहीं होते। फ़र्ज़ किया वो पूछेंगे जी पाकिस्तान के जो ख्वाब था वो किसने देखा था, पाकिस्तान का नाम किसने रखा था, कायद आज़म कहाँ पैदा हुए, का अल्लामा इकबाल कहाँ पैदा हुए, कायद आज़म का मकबरा कहाँ में कहाँ पे है, कराची में है। वो सारे छोटे छोटे वो सवाल हैं जो बच्चों को उसी लेवल पे जाके वो पूछेंगे, बड़े सवाल नहीं होते आईक्यू के, चंद सवाल ये होते हैं और बाकी आपका सिलेबस होता है। तो बेसिक जो इसमें सब्जेक्ट होते हैं वो होते हैं आपका मैथ, इंग्लिश, जनरल साइंस और जनरल नॉलेज, इन चार सब्जेक्ट्स का। उसके बाद इस्लामिक स्टडीज़ और आपका जो है वो उर्दू शुर्दू, उसमें भी एक एक आध सवाल सिर्फ आता है, ज़्यादातर इन चार सब्जेक्ट्स में आपके सवाल आते हैं, याद रख लें। जनरल नॉलेज और आईक्यू के कुछ सवाल होते हैं, उनमें भी पास होना आपका लिए ज़रूरी होता है। उसके बाद फिर आप मुझसे पूछते हो कि सर इसका मेरिट कितना है, इसका फ़ी कितनी होती है वगैरह वगैरह। फ़ी मैंने आपको बता दी। मेरिट इसका बच्चों आपकी सीट्स के मुताबिक बनता है, डोमिसाइल के मुताबिक सीट्स होती हैं। फ़र्ज़ किया कि आप गुजरांवाला में रहते हो तो गुजरांवाला के जो डोमिसाइल वाले बच्चे होंगे उस डोमिसाइल के अगेंस्ट जितनी सीटें उन्होंने रखी हुई हैं cadet college petaro वालों ने, उन्हीं के मुताबिक वो admission देंगे। उसके अलावा कोई admission नहीं होगा। इसी तरह से कराची की सीटें हैं, रावलपिंडी की सीटें हैं, यानी पूरे पाकिस्तान से जितनी सीटें हैं वो सारी की सारी आपके डोमिसाइल कोटा के मुताबिक होती हैं, जिसकी डिटेल ऑनलाइन भी पड़ी हुई है और आप उनसे टेलीफोनिकली भी पूछ सकते हो। वो मैंने सारी की सारी चीज़ें डिस्क्रिप्शन में लिख दी हैं, आपको दर्ज कर दी हैं। वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाके आप ये चीज़ें देख सकते हो और वहाँ से भी पता कर सकते हो। जी तो बच्चों आपका जो रिटन टेस्ट होगा उस रिटन टेस्ट के बाद जब आपका चौदह दिन के अंदर आपको बुला लिया जाएगा जी, जो बच्चे रिटर्न में क्वालिफाई होंगे चौदह दिन के अंदर अंदर उनको बुला लिया जाएगा फॉर इंटरव्यू। उस इंटरव्यू से पहले आपका कुछ फिजिकल क्राइटेरिया होगा, थोड़ी सी बच्चों को दौड़ लगवा के देखते हैं, एक आध पुशअप्स, एक आध एक आध जो है वो चिनअप और एक आध सिटअप लगा के वो देखते हैं कि ये बच्चा फिजिकली फ़िट है, इसमें कोई फॉल्ट तो नहीं जिस्मानी तौर पे, थोड़ा सा हल्का फुल्का वो फिजिकली बच्चे को चेक कर लेते हैं। उसके बाद फिर होता है बच्चों का इंटरव्यू। इंटरव्यू में जो बच्चे कामयाब हो जाते हैं, फिजिकल में कामयाब हो गए, डॉक्टर ने अपने बना बता दिया, उनके जो फिजियोथेरेपिस्ट या फिजियो टीचर जो होते हैं या जो डॉक्टर्स होते हैं, जो भी वो अपॉइंट करते हैं, वो उन्होंने अपनी क्लियरेंस दे दी कि बच्चा बच्चा फिजिकली फिट है। उसके बाद रिटर्न की आपकी आ गई कि आप रिटर्न में पास हो। उसके बाद आपका होता है इंटरव्यू। इंटरव्यू में आप ओके हो गए, क्लियर हो गए, then आपको वहाँ पे college में दाखिला मिल जाता है। तो इसके लिए जो बड़े शहर हैं पाकिस्तान के, वहाँ पे इनके सेंटर बनते हैं रिटन टेस्ट के लिए जो सेंटर बनते हैं, अखबारात में इश्तहार आते हैं, अमूमन संडे के अखबार में इश्तहार आएंगे। आपने जनवरी, फरवरी, मार्च इन तीनों महीनों में उसके साथ टच रहना है अखबार के साथ, और ऑनलाइन भी चेक करते रहना है। मैंने आपको टेलीफोन नंबर दे दिया, उनसे भी पता कर लेना है कि कब आपके admission आते हैं।
वहाँ पे आप admission में ऑनलाइन आप रजिस्ट्रेशन करवाओगे, admission लोगे, उसके बाद फिर आपका रिटन टेस्ट होगा। और ये जो बड़े शहर हमारे लाहौर है, कराची है, हैदराबाद है, सखर है, रावलपिंडी है, गुजरांवाला, फैसलाबाद, मुल्तान, इन बड़े शहरों में इनके मरकज़ बनते हैं रिटन टेस्ट के लिए। तो रिटन टेस्ट मराकज़ आप अपने शहर के नज़दीक तरीन जो है वो चॉइस कर सकते हैं, उनको भिजवा सकते हैं कि जी हमारा टेस्ट यहाँ पे लिया जाए। तो हर साल, ये साल में मैंने आपको बताया कि ये दो दफ़ा टेस्ट होते हैं, तो आप उनमें अपीयर हो सकते हो। तो इसके साथ क्या क्या चीज़ें लगती हैं वो भी ज़रा आप नोट कर लें। तो इसमें आपका बर्थ सर्टिफिकेट साथ लगेगा, बी फॉर्म लगेगा आपका साथ, पेरेंट्स का शनाख्ती कार्ड लगेगा, उसके बाद आपका डोमिसाइल लगेगा, उसके बाद फिर आपकी जो एकेडमिक्स क्वालिफिकेशन है उसके जो सर्टिफिकेट्स हैं, करेक्टर सर्टिफिकेट और स्कूल के जो सर्टिफिकेट्स होते हैं कि ये इतनी क्लासें पास है, वो सारे साथ लगेंगे। हेडमास्टर की तरफ से जो भी उसको स्कूल का इंचार्ज होगा, प्रिंसिपल होगा, जो भी होगा, उसकी तरफ से स्टैम्प्ड और सिग्नेचर शुदा होंगे। उसके साथ साथ आपकी 9 से 12 तसावीर, पिक्चर, स्नैप्स वो साथ लगेंगी और इस तरह से आपकी फ़ाइल मुकम्मल हो जाएगी और आप ये सारे के सारे सबमिट करवा दोगे, ऑनलाइन भी भिजवा दोगे, सॉफ्ट कॉपीज भी भिजवा दोगे और हार्ड कॉपीज़ भी भिजवा दोगे। तो ये डॉक्यूमेंट आप तैयार करके रखें, जो ही इनकी ऐड आएगी आप उसमें अप्लाई कर सकते हो। तो बच्चों, cadet college petaro में आपने कैसे admission लेना है, क्या तरीकाकार है, फॉर्म कहाँ से मिलते हैं, ऑनलाइन हर चीज़ मिलती है, ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन होती है, आपके टेस्ट कहाँ से होते हैं, आपकी फ़ीस कितनी है, आप किस क्लास का टेस्ट दोगे, इन सारे सवालों के जवाब मैंने कोशिश की है इस वीडियो में देने की। उसके अलावा अगर आपको कोई सवाल हो मुझसे ज़रूर पूछिएगा, बच्चे भी और पेरेंट्स भी सब इससे इस्तिफ़ादा हासिल कर सकते हो। और अगर आपका दिल करे तो आप ऑनलाइन मुझसे भी क्लासेस ले सकते हो, उसकी तैयारी कर सकते हो। मैं एक माह का कोर्स करवाता हूँ, इसमें मैं आपको हर चीज़ बता देता हूँ कि उस college में क्या क्या होता है, जो भी टेक्निकल चीज़ें हैं, आपके सवालात हैं, कुछ भी है, आप मुझसे पूछ सकते हो, ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हो। उसका तरीकाकार मैंने बता दिया हुआ है। व्हाट्सएप आप मुझसे कर सकते हो, नंबर मैंने शेयर कर दिया वीडियो में, गौर से देख लें, व्हाट्सएप कर दें मुझे और उसके बाद फिर आपकी तैयारी अच्छी तरह से हो जाती है। एनी हो आप घर में बैठ के भी ऑनलाइन भी क्लासेस ले सकते हो। Thank you very much. ये थी मेरी आज की वीडियो। अपना अगली वीडियो आने तक ढेर सारा ख्याल रखिएगा, अपनी सेहत का ख्याल रखिएगा, एक्सरसाइज ज़रूर किया करें ज़िंदगी में, लाइफ में इसको शामिल कर लें और इंशाअल्लाह ताला मिलते हैं अगली वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। Thank you very much, take care, अल्लाह हाफिज़ एंड गुड बाय। पाकिस्तान जिंदाबाद।